Hello friends, welcome to my Varun kitchen. आज हम आपको मशरूम और मटर की सब्ज़ी शेयर करने वाले हैं। हम सब्ज़ी को प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। अब हम स्टार्ट करते हैं मशरूम की सब्ज़ी बनाना। हमने हाफ़ के जी फ्रेश मशरूम लिया है। पहले हम मशरूम को दो मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे पानी में, ताकि इसका जो गंदापन है वो निकल जाए। बॉयल करने के बाद हमने इसको छन्नी में रख दिया है ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए, आप देख सकते हैं। और हमने इसको कुछ इस तरह से काट लिया है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। हमने दो चम्मच के करीब तेल लिया है। अब हम इसमें मशरूम को फ्राई कर लेंगे। हमने मशरूम को फ्राई कर लिया, अब हम इसको एक बर्तन में निकालेंगे। हम सब्ज़ी को सरसों के तेल में बनाएँगे। हमने चार चम्मच के करीब सरसों का तेल लिया है। अब ये गर्म हो चुका है। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें खड़े मसालों को ऐड कर देंगे। इसको थोड़ा सा ब्राउन करेंगे। मसाला ब्राउन हो गया। अब हम इसमें प्याज को ऐड कर देंगे। हमने तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, जिसको कुछ इस तरह से काट लिया है। इसको हमें गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। हम इसको चलाते हुए फ्राई करेंगे ताकि हमारा प्याज जले नहीं। और इसमें हम एक चम्मच के करीब खड़ा लहसुन ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा प्याज भून कर रेडी हो गया है। अब हम इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब। और इसको हम चलाते हुए भूनेंगे दो मिनट तक ताकि इसका कच्चापन थोड़ा निकल जाए। हमने इसको अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर और प्याज जिसको हमने बारीक पेस्ट बना लिया है, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच सब्ज़ी मसाला।
अब हम इसमें आधा कप के बराबर पानी ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसको हम ढक देंगे। पाँच से छः मिनट इसको हम ढककर पकाएँगे और बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं। अब हमारा मसाला भून कर रेडी हो गया है। हमने हाफ़ के जी हरी मटर लिया है, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और जो हमारा मशरूम था जिसको हमने फ्राई किया था, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसको हमने कुछ इस तरह से काट लिया है, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें धनिया का डंठल ऐड करेंगे। धनिया की डंठल में विटामिन सी अधिक मात्रा में पाई जाती है, जो हमारी आँखों की रोशनी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको ढककर मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी भून कर रेडी हो गया है। हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे फिर से। अब हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे दो गिलास के बराबर। आपको इसमें जितना ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड कर सकते हैं। और हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे फ्रेश धनिया पत्ती और दो सूखी मिर्ची। अगर आपको सूखी मिर्ची नहीं पसंद तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसको हमें ढककर मीडियम फ्लेम पर एक सीटी लगाना है। फिर हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। हमारी मशरूम और मटर की सब्ज़ी रेडी हो गई है और इसका कलर भी देखिए कितना ज़्यादा प्यारा आया हुआ है। और अब हम इसको एक बर्तन में निकालेंगे। अब हम सब्ज़ी में थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड करेंगे। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होंगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching my video.